तो हीवा मालनी से मैंने पूछा क्या vibe वे लख्याय पोछा कि आप मुझे बताओ कि L改 एक बार मैंने भाई से पूछा कि लगा मादूरी दीक्षित कहती है एक दूसरे से पूछा कि तुम क्यों लगाते हो कि हेमा मालनी कहती है कि मादूरी दीक्षित के हेमा मालनी पूकि नहीं गिरेंगे के लिदूं अदूरी तो आप पूछेंगे मुझे को कैसी मालनी मुझे को पता चला अभी कुछ दिन पहले बंबई में मेरा एक व्याख्यान हुआ था जुहू में और जुहू वो जगह है जहां हिंदुस्तान के ये फिल्मी हिरो हिरो इंजादा रहते हैं व्याख्यान कैसे हुआ एक कोई फिल्मी हिरो है उनका नाम है धरमेरी उन्होंने म घर नहीं गया जब तक कैसे खतम नहीं है जरूर करिए मैं आण होगा तो फिर तो मुझे खुशी आता आईये मैं जरूर आउंगा एक ही शर्त है कि जितने फिल्मी हिरो हिरो इने उनको सबको बुलाई जादा से जादा तो क्या हुआ उनका एक बंगला है योड़ा वाला म पुना और बंबई के बीच में वहाँ उन्हों ने व्याक्ष्यान रखा मैं गया जाला लोग तो नहीं आए कुछ 25-30 लोग आए थे उनके बीच में बीटिंग हुई बाच्चीत हुई बहुत सारे सवाल पूछे जब खतम हो गए उनके सवाल तो मैंने उनसे का कि अब मैं मैं एक सवाल पूछोंगा तो हिमामाली से मैंने पूछा कि आप मुझे बताओ कि लक्स से नहाती हो कि नहीं मैं लाइपगा से नहाती हो कि नहीं कि हुएं अधर आप मलाई डालके नहाती हो तो ये बात पूरे देश को क्यों नहीं बताती है कहना लगी डर लगता है मने बाद क्या डर लगता है कि अगर हिंदोस्तान की सबी बहनों ने बेसन में मलाई डालकर नहना शुरू किया तो सब लिममाल नहीं हो जाएंगे तो आप ये जान लीजिए कोई भी फिल्मी हिरोईन साबुन से नहीं नहाती क्यों? उसका कारण है जितने साबुन है वो बनते हैं कास्टिक सोडा से और कास्टिक सोडा शरीर की तचा के लिए बहुत खराब होता और आप ये चाहा को प्रयोग करिए साबुन से नहाइए नहाने के 20 मिनट के बाद जब आपका शरीर सूख जा तो नहाखुन से ऐसे लाइन खीचे सफेद रग की लाइन खीचे और आर्चकल ठंडी का देना साबुन से नहाइए 10 मिनट बाद आपका पूरा चोरा सफेद सफेद हो जाए क्यों उसमें जो कास्टिक सोडा है वो आपकी शरीर की तचा से चिपक जाता है चाहे जितना पानी डालिए धुलता नहीं इसलिए साबुन सबसे रग्दी चीज है तब आप पूछेंगे बेस्ट क्वालिटी क्या है बेस्ट क्वालिटी है मुलतानी मिट्टी मिलती है अभी भी इस देश में खरीद लाइए बागार से क्या करें उसका मुलतानी मिट्टी को दही में डाल दीजे रात को या दही की ताक में डाल दीजे सबेरे तक एक दब मुलाइम हो जाएगी उसको पेस्ट बनाईए शरीर पर ऐसे ही लगाईए जैसे साबून लगाते हैं और नहा लीजे गरम पानी से एक दम फ्रेश हो जाएंगा दूसरा तरीका चने का आता माने बेसन उसमें मलाई मिलाईए पेस्ट बनाईए उसको रगड़िया और उससे नहाईए तीसरा तरीका आप जो है अपने घर में ले आएए मसूर की डाल का आता मसूर की डाल होती है उसको पिसलाईए उसका आता बेंटा उसमें शहध मिलाईए मद मिलाए और उसका पेस्ट बनागे उससे शरीर को लगाईए और गरम पानी से नहाईए आपकी स्किन एक बंब साफ्ट हो जाए चौफा तरीका मुलता नुमित्ती लीजिए अरीठा का पाउडर लीजिए शीका का ही पाउडर लीजिए कीमा को बराबर बराबर मात्रा में मिलाईए दिब्बे में बंद करके रखिए एक साल तक इसका कुछ नहीं बिगलता नहाने के बीस मिनट पहले एक चमच पाउडर एक गिलास पानी में डाल लीजिए और उस पानी से तहले शेर के बाल धोलीजिए आपके बाल टूपना बंद हो जाएंगे और फिर उसी पानी से शरीर से नहा लीजिए आप कोई साबुन लगाने की कभी जरूरती महसूस नहीं हो और आपको मैं बता हूँ सबसे अच्छा आपके यहां अकोला में गाय के गोवर से एक साबुन बनता और गाय के गोवर से जो साबुन बनता है पिछली वार में आया था यहां से खरीब के ले गया और मैंने मेरे सब दोस्तों को बाटा मैं भी नहाता हूँ मैं आपको सच बता हूँ कि उस साबुन से नहाने के दस मिनत के बाद शरीर में से खुश्मू निकलती पिर एक दिन मैंने पुराने कुछ गरंत खोजे तो मुझे पता चला कि हिंदुस्तान में जब यग किया जाता था तो किसी भी राजा को यग करने से पहले गोगर से इसनान करना जरूरी होता था बग्वान राम ने भी यही किया था जब बग्वान राम ने यग किया तो गोगर से इसनान किया था अच्छा साबुन और अगर आप वो खरी देंगे तो पैसा कहां जाएगा अकोला का पैसा यही रहने वाला और वो साबुन यहां के किसी गोशाला में बनता तो आपका दिया गया पैसा जाएगा कहां गोशाला में जाने वाला उस गोशाला को चलाने वाले कुछ भाईयों को दोजगार मिलेगा और मेरी तो कल पना है कि ऐसी गोशा लाएं गाओं गली-गली घर-गर में खुल जाएं और उनमे से ये गोगर निकलेगा साबन भी बनेगा दूद बनेगा गी निकलेगा क्या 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 नहीं होगा पूरे हिंदुस्तान की अर्थ व्यवस्का बदल सकती ही है ओप मुलतानी मिट्टी से ना है अरीवाश ही का का भी मुलतानी मिट्टी के परदर से ना है हिंदुस्तान का हर साल हम compliments पर्चा सकते यह कि छोड़ा सा निजिन